Welcome to my YouTube channel BK English Art. आज हम इंग्लिश सीखेंगे एक छोटी सी स्टोरी के ज़रिए। स्टोरी का नाम है HONESTY. तो आइए स्टार्ट करते हैं। Once there was a man who was selling a pound of butter to a baker on daily basis. Once, एक बार, there was a man, एक आदमी था, who was selling, जो बेच रहा था, a pound of butter, एक पाउंड मक्खन, टू अ बेकर, एक बेकर को, ऑन डेली बेसिस, रोज़ाना के तौर पर। एक बार एक आदमी था जो एक बेकर को रोज़ाना के तौर पर या रोज़ एक पाउंड बटर मक्खन बेचता था। One day the baker decided to weigh the butter if he was getting the right amount. One day, एक दिन, the baker, वही बेकर जिसकी बात पहले हो चुकी है, बेकर डिसाइडेड, निर्णय लिया, टू वे, तोलने के लिए, the butter, मक्खन, इफ़ ही वॉज गेटिंग, कि क्या वो प्राप्त कर रहा था, the right amount, सही मात्रा, मक्खन की सही मात्रा। तो एक दिन बेकर ने निर्णय लिया कि मक्खन को तोला जाए ताकि उसे पता चल सके कि उसे सही मात्रा में मक्खन मिल भी रहा है या नहीं। When he weighed the butter, he came to know he was not getting the right amount. When he weighed the butter, weigh मतलब तोलना, जब उसने मक्खन को तोला, he came to know, उसने पाया, he was not getting the right amount, कि उसको मक्खन सही मात्रा में नहीं मिल रहा है। तो जब उसने मक्खन को तोला तो उसको पता चला कि मक्खन तो उसको सही मात्रा में मिल ही नहीं रहा है। He got angry and took the man to the court. He got angry, उसको गुस्सा आ गया, and took the man to the court, और वह उस आदमी को कचहरी तक ले गया। कोर्ट कचहरी, कचहरी तक ले गया। The judge asked the man if he was using any measure to weigh the butter. The judge asked the man, जज ने उस आदमी से पूछा, if he was using any measure, कि क्या वो कोई माप इस्तेमाल करता था, to weigh the butter, butter को तोलने के लिए। तो जज ने उस आदमी से पूछा क्या वो मक्खन को तोलने के लिए कोई माप इस्तेमाल करता था।
The man replied, Sir, I am illiterate. I do not have a proper measure, but I do have a scale. The man replied, उस आदमी ने उत्तर दिया, Sir, I am illiterate. Sir, मैं अनपढ़ हूँ। इलिटरेट अनपढ़, मैं अनपढ़ हूँ। I do not have a proper measure. मेरे पास एक सही माप नहीं है। बट लेकिन I do have a scale. मेरे पास एक तराजू है। The judge asked, Then how do you weigh the butter? The judge asked, जज ने पूछा, Then how do you weigh the butter? Then means तब, तब तुम मक्खन को कैसे तोलते हो? How do you weigh, कैसे तोलते हो? तुम मक्खन को कैसे तोलते हो? The man replied, उस आदमी ने उत्तर दिया, Sir, I buy a pound of bread daily from the baker. मैं एक पाउंड ब्रेड इसी बेकर से रोज़ खरीदता हूँ। I use that pound of bread. मैं उसी ब्रेड को पाउंड की जगह इस्तेमाल करता हूँ। एज ए मेजर, उसको माप की तरह इस्तेमाल करता हूँ। टू वे द बटर, मक्खन को तोलने के लिए मैं उन्हीं की ब्रेड को माप की तरह इस्तेमाल करता हूँ। The judge laughed and dismissed the case. The judge laughed, जज हंस पड़ा, एंड डिसमिस्ड द केस, और ये केस, ये मामला बर्खास्त कर दिया। Moral of the story, we get what we give. Never try to cheat others. इस कहानी से हमें सीख क्या मिलती है? हम वही प्राप्त करते हैं जो हम देते हैं, इसलिए हमें कभी भी किसी को धोखा नहीं देना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Please also like and share this video. Thank you for watching.